मेड इन इंडिया लगदी है ब्रांडेड तेरे नखरे ने। सो कैसे सारे स्वागत है आपका Amritsari RK में नमस्ते सभी को। सो जी हाँ आपने एकदम सही सुना है, पर किसने क्या सुनना है और किसने क्या सुनना नहीं है ये मैं आपको अभी पूरा विस्तार समेत समझाऊंगा। देखिए जी, टीसीएस में निकली है जॉब्स। टीसीएस में निकली है जॉब्स किन के लिए? जो कि 2021 में पासिंग है। अब कौन कौन सी डिग्रीज के लिए जॉब निकली है ये मैं आपको अभी बताता हूँ। सो ये निकली हैं बीई के लिए, बीटेक के लिए, एमई के लिए, एमटेक के लिए, एमएससी के लिए, एमसीए के लिए, जिनकी डिग्री 2021 में ख़त्म हो रही है। सिंपल बात है, मतलब अभी आप अपने लास्ट ईयर में हो गए मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है जी। अब आपको मैं नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ पे जाइए और उसको टप्पा मारिए, वो आपको एक लिंक पे खोल देगा और वो आपको बताएगा कि आपको क्या क्या करना है। फिर भी मैं आपको एक हल्का हल्का बेसिक समझा देता हूँ। आपको रजिस्टर करना है एन क्यू टी पे, नेशनल क्वालिफायर टेस्ट, जो कि टीसीएस कंडक्ट कर रही है एंड ये जॉब भी टीसीएस के लिए ही है। एंड uh, इसकी जो लास्ट डेट है वो है सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर। सो आज है थर्ड अक्टूबर, मतलब आपके पास दो हफ्ते हैं। पर मैं नहीं कहूँगा कि आप उस चीज़ की वेट करो, नीचे जाओ डिस्क्रिप्शन में लिंक पे क्लिक कर दो और क्लिक करके ही आप उस पेज पे खुल जाओगे। और ये एग्ज़ाम होगा कब? चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, यानी कि twenty five, twenty four, twenty five, twenty six of October twenty twenty का होगा। और ये ऑब्वियसली जब 2021 बैच की बात है तो 2021 बैच का ख़त्म ही अगले साल होगा, अप्रैल में, जून में, तो उनकी पोस्टिंग भी तभी आएगी, पहले नहीं आएगी। एंड uh, अब उस टाइम पे क्या सिनेरियो होगा कोरोना का, क्या नहीं होगा, वो तो बात की बात है। अभी मैं आपको प्रॉपर प्रोसेस समझाने लगा हूँ, ठीक है। तो जब आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको वो पूछेगा कि तो जैसे आप क्लिक करेंगे उस पर रजिस्टर नाउ का बटन आ रहा होगा, आप उस पर क्लिक लिंक पे खुल खुल गया, उसके बाद रजिस्टर नाउ का आएगा, उस पर आप क्लिक कर दीजिए। आप अपनी एलिजिबिलिटी नीचे नीचे डिटेल्स दी हुई है प्रॉपरली, आप उस डिटेल्स को देख के भी समझ सकते हो कि आप उस चीज़ के लिए एलिजिबल हो या नहीं। अब मैं आपको हल्का हल्का बेसिक चीज़ें बता देता हूँ कि क्या क्या चीज़ें टेस्ट में आएंगी। तो इन वो इन टोटल इसमें 80 क्वेश्चंस होंगे और 80 क्वेश्चंस को करना है आपको 120 मिनट्स में। अब जो 120 मिनट्स है उनको 30 मिनट्स, 50 मिनट्स और 40 मिनट्स के तीन भाग में डिवाइड किया गया है। जो 30 मिनट्स का पहला सेक्शन होगा वो होगा वर्बल एबिलिटी, उसमें होगा English grammar and reading comprehension, जो कि सभी जनरली जानते हैं कि क्या चीज़ें होती हैं। उसके बाद जो सेकंड सेक्शन होगा वो होगा रीजनिंग एबिलिटी का, वो तीस में भी 30 क्वेश्चन होंगे और उसमें 50 मिनट दिए जाएंगे। उसमें identifying word and numeric patterns होंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग होगा, फिगर एंड फैक्चुअल एनालिसिस होगा, डिसीजन मेकिंग होगा and visual and speaking reasoning and propositional reasoning होगी। अब थर्ड सेक्शन आ गया हमारा numeric numerical ability. I guess इसमें सेक्शनल कट ऑफ होगी शायद, तो थोड़ा ध्यान से खेलना। और न्यूमेरिकल एबिलिटी में होगा number system, arithmetic, elementary statistics and data interpretation. And इसमें 26 क्वेश्चन होंगे 40 मिनट्स के लिए, तो in total 120 minutes 80 questions.
तो ये सारी इन्फॉर्मेशन सारी की सारी उस पर है। जैसे ही आप रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद दोबारा आपके पास एक पेज खुल जाएगा एन क्यू आर का, जिसमें दो ऑप्शन आएगी आपके पास रजिस्टर नाउ या सैम्पल टेस्ट। अगर आप एक बार रजिस्टर कर चुके हो, पूरा प्रोसेस ये समझ चुके हो, तो बाद में आप सैम्पल टेस्ट भी देख सकते हो, ताकि आपको समझ आए कि आपको वो टेस्ट देना कैसे है, थोड़ा उसका लेवल समझ आ जाएगा कि लो। वैसे मैं जनरली बता दूँ कि ज़्यादातर एप्टीट्यूड टेस्ट जो बोलते हैं वो ज़्यादा हाई लेवल्स के नहीं होते, मतलब हाई लेवल होते हैं जैसे कैट, बैंकिंग एग्जाम, उस लेवल के नहीं होते, एक नॉर्मल लो लेवल के होते हैं। बस ये आपको ये याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको 17 अक्टूबर से पहले, सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर 2020 से पहले आपको उसमें रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के लिए आप अपनी जीमेल से कर सकते हैं, आईडी पासवर्ड कोई भी कीजिए, आपको दबाना है क्रिएट अकाउंट। और जैसे ही आप क्रिएट अकाउंट बताएंगे तो वो आपको पूछेंगे कि आप कौन हो, I am a learner, publisher, distributor. तो आपको वो सारी डिटेल्स डालनी है अकाउंट बनाने के लिए। उसके बाद धीरे धीरे करके सारी डिटेल्स जैसे जैसे आप भरोगे, तो जैसे ही आप अपना नाम, ईमेल आईडी, कोई पासवर्ड डालोगे तो आपको एक ओटीपी आएगा। तो आपको फिर ओटीपी डालना है। जैसे मेरा आ गया अभी जस्ट, मैं भी आपके लिए एक सैंपल टेस्टिंग करूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो मैं खुद भी ये इनडायरेक्टली भर रहा हूँ, पर मैं भरूंगा नहीं, ऑब्वियसली बात है, मैं एक, एक लिमिट पर आगे एंड, एंड नहीं करूँगा। तो मुझे बस उस पर आईडी बना के आप सबको समझाना कि कैसे हो रहा है। तो मेरा भी ओटीपी आ गया, उसके बाद मैं कर दूंगा वैलिडेट ओटीपी। आप जैसे अपना नंबर डालोगे आपका अगर वैलिडेट, वैलिडेट पर क्लिक करोगे तो ओटीपी आएगा, ओटीपी हिसाब से डालोगे तो वैलिडेट आ जाएगा। उसके बाद उसके बाद जैसे ही आप ओके कर दोगे उसके बाद तीन चीजें आएंगी। प्राइवेट नोटिस, उसमें भी टिक करना है कि I have read agreement and understood the private notice. उसके बाद प्राइवेट प्राइवेसी पॉलिसी, उसमें भी आएगा I have read and agreed and understood the privacy policy, और same for terms and use. उसके बाद आप दबा दोगे ओके, तो उसके बाद लोड हो रहा है। और जैसे ही आप लिखोगे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करोगे और साथ ही आ जाएगा कि आप अपना नाम चेक कर लीजिए, ऋषभ नाम है आपका, जैसे मेरा नाम है Rishabh, first name last name Kumar. उसके बाद आएगा अपनी स्टेट सिलेक्ट कीजिए, तो मैंने जैसे पंजाब सिलेक्ट कर दिया। उसके बाद वो आपसे डिटेल्स पूछेंगे जैसे कि name, city, date of birth, residing city. तो जैसे ही आप अपनी नाम डिटेल्स उसके बाद उसमें भरने शुरू करेंगे तो उससे आपको आपके बहुत सारे कॉलम्स खुल जाते हैं कि क्या है। पहले तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन आ गया कि आपकी नाम, एज, डेट ऑफ बर्थ, वो सब चीज़ें आ गई, सिटी वगैरह आ गया, नंबर डाल दिया। उसके बाद आपने डालोगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन, ग्रेजुएशन की है, कहाँ से ग्रेजुएशन की है, ईयर ऑफ पासिंग क्या है, इंस्टीट्यूट का नेम क्या है। उसके बाद अगर आप बोलते हो कि हाँ आपको एक, उसके बाद थर्ड कॉलम आ जाता है सब्जेक्ट एनक्यूटी टेस्ट। उसमें क्या होता है कि वो आपको बोलते हैं कि जैसे आपको पता है कि आईटी कंपनीज हैं, तो वो आईटी कंपनी ज़्यादातर क्या मानती है, कोई ना कोई लैंग्वेज के टेस्ट, तो आपको एक लैंग्वेज के टेस्ट में भी पार्टिसिपेट करना चाहिए मेरे हिसाब से। और वो बाय डिफॉल्ट ही यस आता है और टिक आता है कि प्रोग्रामिंग है जो एक घंटे की होगी आईटी की। अब उसमें दो पार्ट्स आएंगे, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए में होगा pseudo code, algorithm, programming construction, basic software development life, S D L C, C, C plus plus, Java, जिसके 10 क्वेश्चन होंगे, जिसको 15 मिनट दिया जाएगा। उसके बाद पार्ट बी होगा और उसमें हैंड्स ऑन एक्सरसाइज 1 होगी, जिसमें क्वेश्चन 15 मिनट के होंगे और hands on exercise question 2 उसमें भी एक ही क्वेश्चन होगा तीस मिनट का। अब उसमें शायद हो सकता है आपसे कोई कोड लिखवाएँ। I guess क्योंकि एक में पंद्रह मिनट दे रहा है, एक में तीस मिनट दे रहा है, उसमें कुछ बताया नहीं है। उसमें बस C C plus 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 Java Python और पर्ल ये पाँच लैंग्वेजेस में से कोई भी एक लैंग्वेज अगर आपको आती है ना तो आप इजीली क्लियर कर सकते हो, क्योंकि मैंने टीसीएस का टेस्ट दिया हुआ है, इसका टेस्ट देना ईजी होता है। एंड uh, पर मैं आपको सबको ये बात बता देना चाहता हूँ कि मैं as a as an I T person recommend नहीं करता हूँ उन लोगों को टीसीएस में जाने के लिए जो लोगों के माइंड में आगे जाके होता है कि एक साल बाद, दो साल बाद, तीन साल बाद स्विच करना है। अगर आप अभी टीसीएस में जाना चाहते हैं तो इसका मतलब है कि आप ज़िंदगी भर के लिए यहाँ एलिजिबल हैं। मतलब आप एक बार चले गए तो आप छोड़िए मत इस कंपनी को, क्योंकि ये कंपनी प्रीमियम कंपनी में मैं इसको बोलता हूँ कि मैं इसको ज़्यादातर रिटायरमेंट कंपनी प्लान बोलता हूँ, क्योंकि टीसीएस अपने एम्प्लॉयज़ को कभी नहीं निकालती है, कभी नहीं। ठीक है जी? एंड uh, कुछ कुछ रीज़न रहा होगा ना इस बात के पीछे। और अगर अगर आप एक बार छोड़ दो तो आप दोबारा ज्वाइन नहीं कर सकते हो। सो अब बात करते हैं वापस अपने फोर्थ सेक्शन की। फोर्थ सेक्शन में आएगा कि एग्जामिनेशन डिटेल्स आप सेंटर में जाके भी दे सकते हो और ऑनलाइन भी दे सकते हो। और दोनों दोनों के दोनों ऑब्वियसली वो चेक करेंगे कि कैसे दे रहे हैं आप। और लास्ट एंड फाइनल कि आप डिक्लेयर कर देंगे, एक टिक मार्क आता है, वहाँ पे कहेंगे कि I understand that corporates need to access my NQT scores to access my job application form with them. I hereby provide my consent to share NQT scores and personal details with the personal details when corporate request for my data. तो यही है। एंड uh, आप सब जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लोग हैं भर दीजिए, अच्छी अपॉर्चुनिटी है। ऑल ओवर इंडिया यार कंपनी कर रही है तो अच्छी कंपनी ही है। पर मैं एक बात बताना चाहूँगा कि अगर आपके माइंड में है कि आगे जाके स्विच करना है तो मैं नहीं रिकमेंड करूँगा आप टेस्ट दें, क्योंकि ये बातें कई लोगों को नहीं पता थी कि एक बार आप टीसीएस ज्वाइन कर लो तो आप बाद में नहीं छोड़ सकते। और मैं इसे रिटायरमेंट कंपनी मानता हूँ कि जब मेरे मन में आएगा कि मैं रिटायर करने का मन है, ऐसे में ऑब्वियसली हर बंदा साठ में रिटायर करता है कि यार पैंतालीस पे ही अब एक कंपनी में बस स्विच नहीं करना है, बस स्टेबल रहना है, लास्ट की रिटायरमेंट कंपनी लास्ट कंपनी जिसे बोलते हैं। तो मेरे लिए वो कंपनी है। और आपका मन टीसीएस में जाना है, आपके मन में है कि यार कोई जॉब नहीं लगी, यही लग जाते हैं, अच्छी कंपनी है, तगड़ी कंपनी है, तो गो ऑन। एंड वीडियो पसंद आई, ये सारी समझ समझ आई तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट करके सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर देना, और शेयर यहाँ से अपने दोस्तों को कर देना जिनको जॉब चाहिए, जो कहते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी वन में कि यार जॉब्स कहाँ होंगी, ये आऊँगी। ठीक है जी, तो नमस्ते।